तो दोस्तों इस वीडियो को मैं फिर से अपलोड कर रहा हूं क्योंकि पिछले वीडियो में थोड़ा सा मिस इन्फॉर्मेशन हो गया था, उसे मैंने रिमूव कर कर इस वीडियो को फिर से शूट कर रहा हूं। तो वीडियो बिल्कुल लास्ट तक देखते रहिए। चलिए वीडियो शुरू कर। तो दोस्तों इस बजट में आप लोग के लिए खुशखबरी निकल कर आ रही है। अगर आप बैंक अकाउंट होल्डर हैं तो आपका DepositeInsurance Guarantee लिमिट जो है वो बढ़ा दिया गया है इस बजट में। ये एक अच्छी खबर, जैसा कि पीएमसी बैंक का क्राइसिस लोगों ने देखा तो लोग अपने आप में अनसिक्योर फील करने लगे थे अपने अमाउंट को लेकर, क्योंकि कल को भी बैंक डिजॉल्व होता है तो उनका पैसा कितना सेफ है लोगों को इसको पता होना चाहिए। जैसा कि पीएमसी बैंक क्राइसिस हुआ तो उसके बाद एक स्क्रीनशॉट वायरल होने लगा HDFC बैंक का, जो कि सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हुआ। उसमें लिखा हुआ था कि Dicgc का रूल है कि वन लाख रुपए तक का ही आपका बैंक अकाउंट का जो मनी है वो सेफ है, इंश्योर्ड है। बाकी की बैंक की गारंटी अगर बैंक कल डूब जाता है या बैंक करप्टी हो जाती है तो आपका सिर्फ एक लाख रुपए है सिक्योर है। इससे हुआ कि बहुत सारे रिमोट एरिया, रूरल एरिया में जो लोग हैं वो अपने आप को अनसिक्योर महसूस करने लगे, वो पैसा रखें कहाँ। अगर बैंक वाले ही कह रहे हैं कि पैसा सेफ नहीं है तो वो पैसा कहाँ रखेंगे, तो कस्टमर के अंदर एक अनसिक्योर जैसा फीलिंग आने लगा। इसी को ध्यान में रखते हुए इस साल जो है बजट में एक अच्छी खबर दी गई है कि अब DepositeInsurance Guarantee जो है उसे बढ़ाकर एक लाख रुपए से बढ़ाकर 5 लाख कर दी गई। तो इससे क्या होगा, लोगों के अंदर अब सिक्योर ने लोग अपने आप को सिक्योर महसूस करेंगे कि उनका पैसा तो कम से कम 5 लाख रुपए तक का सेफ है। गवर्नमेंट यहाँ पर अब गारंटी आपकी लेती है कि 5 लाख रुपए तक का कम से आपका अकाउंट जो है सेफ है। अगर आपने एफडी है, सेविंग अकाउंट वगैरह जो भी है, टोटल 5 लाख रुपीज़ आपका बैंक अकाउंट में अब सेफ है। जैसे कि ज़्यादातर क्राइसिस जो होती है कोऑपरेटिव बैंक्स में होती है। जैसे पीएमसी एक कोऑपरेटिव बैंक था, एक बेंगलुरु में कुछ दिन पहले एक बैंक क्राइसिस हुआ तो वो भी कोऑपरेटिव बैंक थी। कोऑपरेटिव बैंक जो है ज़्यादा रूरल एरियाज वगैरह में चलते हैं या फिर छोटे छोटे सिटीज़ में चलाए जाते हैं, छोटे छोटे एरियाज़ में चलाए जाते हैं, तो वो सब क्राइसिस ज़्यादा होता है तो लोग वहाँ अनसिक्योर महसूस करने लगेंगे, तो डिपॉजिट फिर कौन करेगा बैंक में। तो इसी को ध्यान में रखते हुए अच्छा स्टेप लिया गया, तो लोग अब अपने आप को सिक्योर महसूस करेंगे और पैसा डिपॉजिट करेंगे बैंक में। तो पहले हो रहा था कि लोग इस तरह का वायरल होने के बाद न्यूज़ लोग अपना पैसा बैंक से निकाल रहे थे कि कल बैंक डूब जाता है तो फिर मेरे पैसा का क्या होगा, वो भी डूब जाए। तो इस तरीके से क्या होगा कि सभी लोग अपना अपना पैसा बैंक से निकालने लगे थे। तो एक अच्छी स्टेप्स ली गई है इस ईयर जो है बजट में कि लोग अपने आप को सिक्योर महसूस करने लगे कि 5 लाख रुपए तक कम से कम मेरा अकाउंट जो है सेफ है। ऐसे ये नहीं कि बहुत बड़ा ये अमाउंट है, लेकिन जो 1 लाख रुपए था, था उसे बढ़ाकर 5 लाख रुपए कर दिया, तो उससे ज़्यादा सही है कि लोग रूरल एरियाज़ में जो लोग हैं वो अपने आप को सिक्योर महसूस करेंगे, वो आप बैंक में जो पैसा सेफली डिपॉजिट करेंगे। इससे रिलेटेड मैंने एक पिछले वीडियो बनाया था Dicgc के रूल्स के अकॉर्डिंग मैंने एक वीडियो बनाया था एक महीना पहले ही। उसमें कुछ लोगों ने क्वेश्चंस किया था कि मेरा अगर अलग अलग बैंक में अकाउंट है तो वो कैसा सेफ होगा, अगर SBI में मेरा बैंक डिजोल्व होती है और मेरा पैसा 3-4 बैंकों के अंदर है तो सारे बैंक में आपको सिक्योरिटी मिलेगी। ऐसा नहीं सिर्फ एक ही बैंक में, सभी बैंक में आपको 5-5 लाख रुपए का सिक्योरिटी मिलेगी। ब्रांच लेकिन अलग नहीं होना चाहिए। अगर जैसे SBI का किसी एक ब्रांच में आपका अकाउंट है और वही SBI अकाउंट आपका दूसरे जगह भी आपने खोल के रखा, वहाँ कहीं एफडी करा के रखा, कहीं करंट अकाउंट खुला के रखा, तो सेम बैंक के अंदर आपका जो है टोटल 5 लाख रुपए होगा।
अलग अलग ब्रांच भी है तभी एक ही बैंक के अंदर आएंगे, लेकिन अलग अलग बैंक अगर डिसॉल्व होती है या फिर बैंकक्रप्टी होती है तो अलग अलग बैंक में आपका फाइव फाइव लाख रुपए इंश्योर्ड है। तो इस तरीके से अगर आप चार पांच बैंकों में अपना पैसा रखते हैं तो सभी अलग अलग बैंकों में आपका अमाउंट जो है सिक्योर्ड है पाँच पाँच लाख रुपए, जो कि पहले सिर्फ एक एक लाख रुपए ही सेफ था। तो एक चीज़ यहाँ पे और भी समझनी पड़ेगी, अगर आपका एक लाख रुपए ही सिर्फ बैंक अकाउंट में टोटल आपका डिपॉजिट कर कर एक लाख रुपए ही बच रहा है तो वहां पर आपको एक लाख रुपए ही मिलेगा, पाँच लाख नहीं मिलेगा। पाँच लाख मैक्सिमम आपका अमाउंट रखा गया है। अगर किसी अकाउंट होल्डर का जो है एफडी भी किया हुआ, आरडी भी किया हुआ, कोई दो लाख रुपए का डिपॉजिट है, दो लाख रुपए का एफडी है और दो लाख रुपए का और करंट अकाउंट में पैसे हैं, तो टोटल छः लाख रुपए है, तो उनको यहाँ पर पाँच लाख रुपए ही मिलेंगे, यहाँ पर उनको छः लाख रुपए नहीं मिलेंगे। लेकिन किसी अदर पर्सन का फिर वहाँ पर दो लाख रुपए है, एफडी है, दो लाख डिपॉजिट सिर्फ है, टोटल चार लाख रुपए है, तो यहाँ पर उन केस में उनको चार लाख रुपए ही मिलेंगे, यहाँ पर पाँच लाख नहीं मिलेंगे। पाँच लाख यहाँ पर मैक्सिमम लिमिट रखी गई कि उतना अमाउंट आपका इश्योर्ड है। अगर पाँच लाख ही आपका अकाउंट में है तो पाँच लाख ही इश्योर्ड है। इस तरीके से ये काम करता है। और अलग-अलग बैंक में आपका अमाउंट है तो फिर अलग-अलग बैंक की अलग-अलग क्राइटेरियाज हैं, तो अलग-अलग बैंक में जो है अलग-अलग फाइव फाइव लाख रुपए आपका सिक्योर्ड है। लेकिन ब्रांच में सिर्फ ब्रांच वाइज चलेंगे, एक ही बैंक के तीन चार ब्रांच में आपका अकाउंट है तो फिर मैक्सिमम आपका फाइव लाख ही इंश्योर्ड है। तो इस तरीके से आप चाहें तो अपने आप को सिक्योर और महसूस करने के लिए अलग-अलग बैंक में अकाउंट खोल कर रख सकते हैं, वहां आप पाँच पाँच लाख रुपए आपका जो है सेफ रहेगा। तो ऐसे करने की ज़रूरत नहीं, ऐसा नहीं कि सारे बैंक कोलैप्स हो जाएंगे। कोऑपरेटिव बैंक वगैरह ये सब पहले भी होते थे, अभी भी हो रहे हैं, तो ये सब होते ही रहते हैं। तो बड़ी बात नहीं है कि कोऑपरेटिव बैंक फेल्स हो रहे हैं, बड़े बैंक कभी फेल होने वाले नहीं हैं। फ्यूचर में भी ऐसा कोई नहीं दिखता है कि आपके बड़े बैंक फेल हो जाएंगे, तो ऐसे डरने की ज़रूरत नहीं। तो एक अच्छी खबर थी, तो मैंने सोचा कि आप लोगों को बता दूं। तो उम्मीद है कि इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा, इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो को लाइक भी। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, एक एटीएम में आपका न्यू फीचर दिया गया, आपके एटीएम कार्ड को फ्रॉड से बचाने के लिए आरबीआई ने कुछ न्यू गाइडलाइंस इशू की है, उसी के बारे में बात करेंगे कैसे आप अपने एटीएम कार्ड को सिक्योर कर सकते हैं एक ऑप्शंस को ऑन कर कर, उससे आपका एटीएम फ्रॉड वगैरह रुक सकता है। तो नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब।